Jadavpur university का decentralized काउंसलिंग के बारे में इस वीडियो है। इस वीडियो का एक ही मकसद है कि सिर्फ आइडिया देने के लिए कि कैसा कट ऑफ होता है, लेकिन कोई गारंटी नहीं है कि इस साल इतना ही कट ऑफ जाएगा, इसका कोई गारंटी नहीं है। हर साल कट ऑफ ऊपर नीचे जाता है। इसका सबसे बड़ा कारण है कि इस साल ई डब्ल्यू एस इंट्रोड्यूस हुआ है और सी यू में भी सीट्स चेंज हो रहा है, इसलिए कट ऑफ्स का डिफरेंस तुम देख सकते हो इस साल। लेकिन ये पिछले साल टू थाउजेंड एंड ट्वेंटी थ्री का जो decentralized काउंसलिंग है उसका भी सिर्फ जनरल कट ऑफ मैं डिस्कस करूंगा इस वीडियो में। First of all Jadavpur university का decentralized काउंसलिंग सिर्फ एक बार होता है और वो एक बार होगा after C S A B counselling, जो जेईई मेन और एडवांस से जो कॉलेजेस मिलता है उसका जो C S A B counselling होता है वो ख़त्म होने के बाद ही तुम्हारा जे यू का decentralized काउंसलिंग होगा और सिर्फ एक बार ही होगा और ये ऑफलाइन मोड में होगा और सिर्फ एक ही चांस है तुम्हारा। तो कुछ लोग का बहुत वियर्ड क्वेश्चंस है कि पहले मेरा एक सीट है, मैं जे डी सी में बैठ सकता हूँ कि नहीं सकते, बैठ सक, बैठ सकते हो कि नहीं बैठ सकते हो। इसका आंसर है कि तुम पहले कोई, कोई सा भी कॉलेजेस में, कोई सा भी ब्रांच में तुम एडमिशन लो या फिर ना लो, इन बोथ केस तुम जे यू डी सी में पार्टिसिपेट कर सकते हो जब तक तुम्हारे पास एक valid W B J rank card और डॉक्यूमेंट्स है। कोई मैटर नहीं करता। ऐसा भी हो सकता है कि तुम डायरेक्ट डी सी में एडमिशन लिए, ऐसा, ऐसा भी स्टूडेंट्स है, लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा कि पहले सेंट्रलाइज काउंसलिंग में कोई सीट लेकर उसके बाद डीसी में ट्राई करना, क्योंकि डीसी थोड़ा अनप्रेडिक्टेबल होता है। लेकिन कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, डीसी में कोई भी बैठ सकता है with a valid documents and rank card. तो अब मैं कट ऑफ डिस्कस करूंगा, ध्यान से सुनना। कट ऑफ मैं बोलूँगा एक जगह लिख कर लेना, ठीक है, लिख लेना। First of all electrical engineering, electrical engineering का कट ऑफ था one zero seven four, one zero seven four. अच्छा एक और चीज़, ये जो कट ऑफ है ये तुम देख सकते हो कि मॉपअप से भी कुछ कुछ डिपार्टमेंट का हाई चला गया कट ऑफ, तो घबरा मत जाना कि ऐसा हो भी सकता है। ओके, ये सिर्फ decentralized का कट ऑफ है, ये minimum of mop up and, and DC नहीं है। मॉपअप का कट ऑफ तुम वेबसाइट में जाकर देख लेना, wbjee का वेबसाइट में अच्छे तरीके से मॉपअप का कट ऑफ दिया हुआ है। आ, तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का one zero seven four, metallurgical and metal material engineering का three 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 three, सिविल इंजीनियरिंग का four one two six, information technology का five ninety nine, production engineering का two five eight two, ETC department का इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग का five hundred and fourteen, five one four, computer science engineering two one zero, power engineering two eight two three, printing engineering seven three eight three, food technology and biochemical engineering five seven three seven, chemical engineering two one nine two, mechanical engineering one four three nine, instrumentation and electronics engineering one zero one seven, construction engineering four eight six three. सारा ब्रांच लगता है कि हो गया, कोई मिस तो नहीं कर, कर गया मैं। फूड, फूड टेक्नोलॉजी बोल दिया, प्रिंटिंग, कंस्ट्रक्शन, सिविल बोल दिया, metallurgy, power, production, chemical, mechanical, हाँ सारा डिपार्टमेंट का हो गया। और फार्मेसी का कट ऑफ मुझे में नहीं मिला, अच्छा, और ये इंजीनियरिंग में नहीं भी है। इसका कट ऑफ मैं जितना सुना है अप्रॉक्सीमेटली फाइव थाउजेंड के आसपास था, लेकिन इस डेटा मतलब कंफर्म नहीं है। और जितना भी मैंने डेटा बोला, मैं ट्राई किया कि एकदम ऑथेंटिक मिले। उन्नीस, थोड़ा बहुत उन्नीस बीस हो सकता है, लेकिन ज़्यादा चांस है कि ये एकदम सही है, ठीक है। लेकिन ये सिर्फ आइडिया देने के लिए है, ये ओरिजिनल कट ऑफ होगा इसका कोई गारंटी नहीं है। मतलब ओरिजिनल कट ऑफ मतलब इस साल भी ये कट ऑफ होगा इसका कोई गारंटी नहीं है। ये सिर्फ 2023 का कट ऑफ मैं सिर्फ आइडिया देने के लिए ये वीडियो बनाया हूँ। और कोई अगर डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना, और प्लीज़ ये सवाल मत पूछना कि कौन सा ब्रांच मिलेगा कौन सा ब्रांच मिलेगा। पहले सीट मैट्रिक्स निकलने दो, उसके बाद मैं ठीक से बता पाऊँगा। सीट्स बहुत ऊपर नीचे होएगा, होगा इस साल, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye.